जस हत्याकाण में इंसाफ की माँ टिकेट की हुका, CBI जाँच करो सका पीडितों से मिलकर टिकेट ने दी सांतवना हुड़ा ने भी उठाई CBI जाँच की माँ जस की हत्या के मामने में एक बड़ी ख़बर सामने आई है पुलिस की कारवाई से पीडित परिवार अभी भी संतुस्ट नहीं नज़र आ रहा है और लगातार CBI जाँच की मांग कर रहा है इसी वीज किसान यूनियन के दास्टी प्रवक्ता राकेश टिकायत ने भी पीडित परिवार से मिलकर उन्हें सांतवना दी है और कहा है कि यह एक बहुत ही निर्मम हत्या है जिस किसी ने भी या किया है उसे सदा कठोर से कठोर मिलनी चाहें टिकायत ने कहा कि भारतिये किसान यूनियन पीडित परिवार के साथ है राकेश टिकायत ने कहा कि हम इस हत्याकान की निस्पाक्ष जाँच वह परिवार द्वारा जो CBI जाँच की मांग की जा रही है उसको लेकर मुख्यमंतरी मनुहर लालकटर से मिलेगी और CBI जाँच की मांग को उठाएंगे पिडित परिवार पुलिस जाँच से संतुष्ट नहीं है उन्होंने का कि यदी परिवार CBI जांच की मांग कर रहा है तो सरकार को इस पर आपत्ती नहीं होनी चाहिए उनकी संतुष्टी के लिए CBI जांच को करा देना चाहिए ताकि आमजन का कानून पर विश्वास बना रहे पुलिस जांच में जिन वेक्तियों को आरोपी बनाया है प्रीडित परिवार उससे संतोष्ट नहीं है बता दें जस हत्याकार में पूर्व मुख्य मंतरी भुपेंदर सिंग हुड़ा ने भी अपने सातियों संग परिवार संग मुलाखात की इस मौके पर हुड़ा ने मृतक परिवार के साथ बाच्शीत का सारी घटना की जानकारी ली मृतक के परिवार ने पूर्व मुख्य मंतरी को बताया कि पुलिस द्वारा जस्ट की हत्या के आरोप में जस्ट की चर्चा, अंजिनी और जस्ट की ताई और दादी की गिरफतारी हुई है पुलिस ने कार्णवाई ठीक से नहीं की है सरकार को इस मामले में CBI जांच करवानी चाहिए बतादी पत्रकारों से बात करते हुए हुड़ा ने का कि मासून जस्ट की वेहत निवम तरीके से हत्या की गई है पुलिस द्वारा इस मामले में जो भी कार्णवाई की गई है उससे म्रतक की परिजन संतुस्ट नहीं है सरकार वा पुलिस को म्रतक की परिजनों को संतुस्ट करना चाहिए जब म्रतक के परिजन इस मामले में CBI जांच की मांग कर रही है तो फिर सरकार को उनकी मांग को पूरा करना चाही उन्होंने का कि इस हत्याकान की सीवियाई जांच होनी चाही इस मामले में हम मुक्यमंतरी सिर्वात करेंगे बहराल ठिकायत और पूर्व मुक्यमंतरी ने सीवियाई जांच की मांग की है अब सरकार इस पर क्या फैसला लेती है ये देखने वाली बात होगी इस स्टोरी पर आपकी क्या राय है कमेंट के जरी जरूर बताएं आगे के लिए देखते रहें के नाइन मीडिया